Hello students, welcome to WishWise YouTube channel. Students, इस वीडियो में हम लोग पाइप एंड सिस्टर्न के सवाल करेंगे। 40 प्लस क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। ये टॉपिक बेसिक से शुरू करके एडवांस तक करेंगे और ये टॉपिक आपका इसी वीडियो में पूरा हो जाएगा। सिंगल वीडियो में कंप्लीट टॉपिक करेंगे हम लोग पाइप एंड सिस्टर्न का। सबसे पहले थोड़ा सा हम कॉन्सेप्ट समझते हैं इसमें क्या होता है। अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं, आई बिलीव आप मेरा टाइम एंड वर्क का वीडियो कर चुके हैं या फिर कहीं और से भी आपने टाइम एंड वर्क आपको आता होगा। अगर टाइम एंड वर्क नहीं आता तो एटलीस्ट एक बार उसका बेसिक आप लोग ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा टाइम एंड वर्क से सिमिलर है। मैं एक तरफ लिख रहा हूँ यहाँ पे टाइम एंड वर्क, एक तरफ लिख रहा हूँ pipe and cistern. Time and work में क्या करते हैं हम लोग, एक एग्जाम्पल लेते हैं। कोई पर्सन ए है, ए किसी काम को 12 दिन में कर रहा है। कोई पर्सन बी है, बी उस काम को 15 दिन में कर रहा है। कोई पर्सन सी है, सी उस काम को 20 दिन में कर रहा है। फिर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इनका एलसीएम ले लेते हैं। जैसे 60 एलसीएम आ गया, इनकी एफिशिएंसी या फिर वन डे का वर्क निकालते हैं तो ए का 5 आ गया, बी का 4 आ गया, सी का 3 आ गया। कुछ ऐसा करते हैं हम लोग। फिर हम लोग टोटल निकालते हैं, 5 और 4 9 और 3 12, टोटल हम लोग इसे 12 निकाल लेंगे। फिर हम देखेंगे कि तीनों ने कितने टाइम में काम कंप्लीट करा। 60 upon twelve is equals to 5, तीनों ने मिला के 5 दिन में काम करा। कुछ ऐसा हम लोग करते हैं, है ना। पाइप एंड सिस्टर्न में क्या हो जाएगा, कोई पाइप ए है जो किसी टैंक को से 12 मिनट में भर रहा है, कोई पाइप बी है जो उसी टैंक को 15 मिनट में भर रहा है, एक लीकेज हो गया सी जो कि उसी टैंक को 20 मिनट में खाली कर सकता है, मतलब ये वैल्यू माइनस की हो जाएगी। हमें बोला गया कि अब बताओ पाइप कितनी देर में भरेगा। हम क्या करेंगे, हम देखेंगे तीनों का एलसीएम ले लेंगे, 12 15 20 का एलसीएम 60 आ जाएगा। ए अगर 12 मिनट में भर रहा है तो एक मिनट में 4 यूनिट भरेगा, बी सॉरी 5 यूनिट भरेगा, बी एक मिनट में 4 यूनिट भरेगा, सी एक मिनट में 3 यूनिट। क्योंकि ये माइनस का साइन हमने लगा रखा है तो माइनस का 3 यूनिट मतलब 3 यूनिट खाली करेगा। 5 और 4 9 और 9 में से 3 माइनस कर देंगे तो बचेगा 6। तो एक बार में ये 6 यूनिट भरेगा तो 60 यूनिट भरने में इसे 10 मिनट लगेंगे। कुछ इस तरह का कॉन्सेप्ट हम लोग पाइप एंड सिस्टर्न में लेकर आएंगे। ये बिल्कुल बेसिक है पाइप एंड सिस्टर्न का। इसके अलावा पाइप एंड सिस्टर्न में जो भी कोई कॉन्सेप्ट लगेगा वो हम उसी क्वेश्चन पर सीखेंगे। मैं यहाँ पे फालतू की थ्योरी से आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, सीधे क्वेश्चन पर चलते हैं। पहला सवाल बोल रहा है ए, बी और सी तीन टैप है कनेक्टेड टू अ टैंक, ठीक है। A and B together can fill a tank in 6 घंटे, B and C together can fill in 10 घंटे, A and C together can fill it in 7.5 घंटे। In how much time all three would take to fill the tank.
इसी तरह का हम लोग कुछ टाइम एंड वर्क में भी करते थे ना, ए और बी ने पाँच घंटे में काम करा, बी और सी ने छह घंटे में काम करा, सी और ए ने दस घंटे में काम करा। यहाँ पर जो काम करने का मतलब है टैंक को फिल करना या फिर टैंक को खाली करना। चलो करते हैं। ए प्लस बी का हमें क्या दिया है? छह घंटा। बी प्लस सी का हमें क्या दिया है? दस घंटा। सी प्लस ए का हमें क्या दिया है? सेवन पॉइंट पाँच घंटा। दस छः सेवन पॉइंट फाइव का आप एलसीएम लोगे, एलसीएम थर्टी आएगा, मतलब टोटल वर्क थर्टी यूनिट्स हो गया। ए प्लस बी एक बार में कितना करेगा? फाइव यूनिट काम करेगा। बी प्लस सी एक बार में तीन यूनिट काम करेगा। सी प्लस ए एक बार में चार यूनिट काम करेगा। टोटल काम पाँच और तीन आठ और चार बारह, टोटल काम बारह यूनिट हो गया। बारह यूनिट काम करा two A plus two B plus two C ने, तो फिर A plus B plus C का काम कितना हो गया? छह यूनिट। एक घंटे में A plus B plus C छह यूनिट काम कर रहे हैं, तो तीस यूनिट काम करने में कितना टाइम लगेगा? पांच घंटे का। क्लियर? पांच घंटे का। अगला सवाल देखते हैं। एक वाटर टैंक में दो पाइप है। Empty tank is filled in 12 minute by the first pipe and full tank is emptied by the second in 20 minute, है ना। The time required to fill the half full tank when both pipe are in action. मतलब एक कोई पाइप है ए मान लिया जो कि 12 मिनट में काम कर रहा है, पाइप बी मान लिया जो पूरे टैंक को खाली करने के लिए 20 मिनट लगा सकता है, तो माइनस का 20 हो गया। दोनों को हमने एलसीएम लिया, एलसीएम आ गया 60, ए की वैल्यू हो गई 5, बी की वैल्यू हो गई माइनस का 3, माइनस का 3 हो गया ना बी। टोटल कितना हुआ? 5 minus three two units. 2 units work हो रहा है पर आवर, पर minute, 2 unit work पर मिनट हो रहा है। अब हमें चाहिए आधा टैंक फिल करना है। आधा टैंक फिल करने के लिए हमें कितना लगेगा? 30 यूनिट्स काम करना है। एक मिनट में 2 यूनिट काम हो रहा है, 30 यूनिट के लिए कितना लगेगा? 15 मिनट्स। 15 मिनट्स आपका आंसर आ गया। आई होप मैं ज़्यादा फास्ट नहीं चल रहा हूँ क्योंकि आप लोगों ने टाइम एंड वर्क ऑलरेडी करा हुआ होगा। तो अगर आप लोगों ने टाइम एंड वर्क करा हुआ है तो उस केस में मैं यहाँ पे ज़्यादा फास्ट नहीं चल रहा हूँ। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। एक टैप है जो किसी सिस्टम को 40 मिनट में फिल कर रहा है, सेकंड टैप उसी सिस्टम को 60 मिनट में खाली कर रहा है। By mistake without closing the second tap first tap was open, तो एम्प्टी सिस्टम को भरने में कितना टाइम लगेगा? वैसे ही करेंगे, जल्दी जल्दी करते हैं। 40 और 60, 40 और 60 का एलसीएम कितना आ जाएगा? 120 आ जाएगा। 120 अगर एलसीएम आता है, 40 वाले को 3 यूनिट लगेगा, 60 वाले को 2 यूनिट लगेगा, 3 और माइनस टू करोगे तो 1 यूनिट काम होगा। 1 यूनिट काम होने से 120 यूनिट काम होने में कितना टाइम लगेगा? 120 मिनट। कुछ ऐसा हम ओरली सोच सकते हैं।
ए ने लिया 40, बी ने लिया 60, एलसीएम आया 120, 120 के हिसाब से ये बना 3 और ये बना 2, ये माइनस का रहेगा, ये माइनस का रहेगा, तो वैल्यू आई 1। एक मिनट में एक यूनिट, तो 120 यूनिट करने में 120 मिनट्स। इतनी जल्दी से आप लोगों को भी सवाल करना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है इतना, ऐसे ही जल्दी से सवाल कर लेना है जहां भी आपसे जल्दी हो जाए, बट एक्यूरेसी के साथ। और ये होगा जब अभी से प्रैक्टिस करना शुरू करोगे। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। A tap can fill a cistern in 8 घंटा, another tap can fill it in 16 घंटा। If both the taps are open, the time taken to fill the tank will be. ये भी हो जाएगा। अब यहाँ पे क्योंकि दो ही हैं, आप डायरेक्टली भी एक चीज देख सकते हो। जब 8 और 16 है, क्योंकि हमारे पास खाली दो टैंक में हम लोग बात कर रहे हैं, 8 और 16 है तो इसका 1 और इसका 2 रेशियो हो गया, तो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो उल्टा हो जाएगा, मतलब 2 रेशियो 1 हो जाएगा। ये एक बार में 2 यूनिट काम करेगा, ये एक बार में 1 यूनिट काम करेगा। इसका काम नेगेटिव है क्योंकि ये टैंक को खाली कर रहा है, तो दोनों मिला के एक बार में 1 यूनिट भरेंगे। दोनों को ओपन कर दिया ना, एक 2 यूनिट भर रहा है और एक 1 यूनिट कम कर रहा है, तो दोनों मिला के 1 यूनिट भरेंगे, 1 यूनिट भरेंगे। 8 और 16 का एलसीएम कितना आएगा, 16। एक यूनिट के हिसाब से 16 भरने में कितना टाइम लगेगा, 16 घंटे। कुछ ऐसे ही ओरली भी कर सकते हो आप, क्योंकि आप जब बहुत ढंग से प्रैक्टिस कर लोगे ना, जैसे अभी एक दिन हम लोगों ने क्विज करा था और हम लोगों ने अराउंड 400 क्वेश्चंस करे थे रेशियो एवरेज मिक्सचर पार्टनरशिप के Telegram ग्रुप में। उस तरह से अगर आप एग्जॉस्टिव पार्टनरशिप सॉरी आप एग्जॉस्टिव प्रैक्टिस कर लोगे ना, तो नंबर्स आपको याद हो जाएंगे, नंबर्स आपको याद हो जाएंगे। टेबल वगैरह याद करने की बात नहीं कर रहा हूं, नंबर्स देखते ही आपके दिमाग में सीधे उनका रेशियो आने लगेगा, सीधे उनकी एफिशिएंसी आने लगेगी, उनका एलसीएम आने लगेगा, डायरेक्ट याद हो जाएंगी ये चीजें। क्वेश्चन 5 देखते हैं। A pipe can fill a tank with water in 3 घंटा, due to leakage it takes 3.5 घंटे टू फिल इट। तो एक फुल टैंक को एम्प्टी करने में कितना टाइम लगेगा? देखो इसके अंदर क्या दिया है, ए का वर्क हमें दिया है 3 घंटे का, ए प्लस बी का वर्क हमें दिया है 3.5 घंटे का। अब अगर मैं 3 और 3.5 का एलसीएम लूँ, 3.5 क्या होता है 7 बाई टू, टू को साइड कर दो, 3.5 और 3 सॉरी 7 और 3 का एलसीएम 21 आता है, तो मैं इसको 21 लूंगा, मैं डेसिमल में नहीं जाऊंगा अपनी कैलकुलेशन में, ठीक है। 21 के हिसाब से ये एक बार में 7 यूनिट काम करेगा, ये 21 के हिसाब से एक बार में 6 यूनिट काम करेगा। ये वैल्यू माइनस है तो ये वैल्यू माइनस हो जाएगी, सॉरी माइनस तो उसमें है ही नहीं ना, बी तो हम निकालेंगे, ठीक है। सेवन ए सेवन यूनिट काम कर रहा है, ए प्लस बी मिलके छह यूनिट काम कर रहे हैं। अगर ए प्लस बी मिलके छह यूनिट काम कर रहे हैं तो बी कितना टाइम लेगा? बी एक बार में एक यूनिट करेगा ना। जब ए सेवन यूनिट ले रहा है, ए और बी दोनों मिला के छह यूनिट ले रहे हैं, मतलब बी की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी, तो बी माइनस वन के हिसाब से काम करेगा। ट्वेंटी वन यूनिट खाली करना है, माइनस वन के हिसाब से कितना टाइम लगेगा? ट्वेंटी वन घंटे। क्लियर? आइए अगला सवाल देखते हैं। A cistern can be filled with water by pipe in पाँच घंटा and it can be emptied by a second pipe in चार घंटा। दोनों पाइप को अगर ओपन कर दिया when the cistern is full तो कितने टाइम में एम्प्टी हो जाएगी? ठीक है, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर जो खाली है वो जल्दी कर रहा है, भर लेट रहा है, मतलब ओवरऑल इसका जो दोनों का कंबाइंड निकल कर आएगा वो नेगेटिव निकल कर आएगा। अब आप देखो दो पाइप का या दो लोगों का आपको ओरली करना अब आ जाना चाहिए। ठीक है, फाइव फोर ट्वेंटी हो जाएगा, इसकी एफिशिएंसी में देखूंगा तो चार हो जाएगी, इसकी एफिशिएंसी पाँच हो जाएगी, इसकी एफिशिएंसी नेगेटिव है, इसकी पॉजिटिव है, तो नेट एफिशिएंसी माइनस वन आएगी, माइनस वन एफिशिएंसी आएगी। टोटल ट्वेंटी था तो खाली करने में कितना टाइम लगेगा? ट्वेंटी घंटा। कुछ इस तरह से हमें कर लेना है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। A tank can be filled by two pipes in 20 minute and 30 minute respectively. When the tank was empty, the two pipes were opened. ठीक है। After some time, first pipe was stopped and the tank was filled in 18 minutes. After how much time of the start was the first pipe stopped? हम जब टाइम एंड वर्क में ऐसे क्वेश्चन करते हैं ना, हमने वो क्वेश्चन करे होंगे आप, या फिर मैंने नहीं कराया तो आपने प्रैक्टिस करे होंगे कि ए ने और बी ने काम करा, कुछ टाइम बाद ए चला गया, फिर बचा हुआ काम बी ने इतने दिनों में पूरा करा, है ना, करे होंगे ना। तो उसी तरह के सवाल ये है। ए कोई एक पाइप है, वो टैंक को 20 मिनट में भर रहा है, बी कोई दूसरा पाइप है जो टैंक को 30 मिनट में भर रहा है। हम दोनों का एलसीएम ले लेंगे, 60 आ जाएगा। 60 अगर आ रहा है क्या है, दोनों पाइप को एक साथ ओपन करा, दोनों पाइप को एक साथ ओपन करा, ठीक है, तो इसकी एक बार के तीन हो गया, एक बार का दो हो गया, तो ये कुछ टाइम बाद रुक गया, बट ये तो पूरे टाइम चलता रहा। तो बी ने पूरा 18 मिनट चला, तो बी ने पूरा 36 यूनिट काम करा, बी ने 36 काम करा तो कितना काम बचा, 24, 24 यूनिट काम किसने करा होगा, ए ने। ए एक बार में तीन यूनिट काम कर रहा है तो 24 यूनिट काम करने के लिए कितना टाइम लेगा, ऑप्शन बी आठ मिनट। हो गया ना। अब आप एक चीज बताओ, क्या इसी सवाल को अगर ये आपके क्लरिकल प्री में सवाल आता है तो क्या ये आप ओरली नहीं कर सकते हो? ये कैलकुलेशन तो मैं आप लोगों से ओरली उम्मीद कर सकता हूँ ना, इतना कराने के बाद और इतना सिखाने के बाद।
आपने जब कोई आपने क्वेश्चन में देखा कि एक पाइप 20 मिनट भर रहा है, एक 30 मिनट में भर रहा है, 20 30 नंबर देखते ही एलसीएम आएगा 60, 60 एलसीएम देखते ही आपके दिमाग में आएगी इसकी एफिशिएंसी 3, इसकी 2। आपने देखा टैंक जब एम्प्टी था तो कुछ टाइम बाद आपने मतलब शुरू में दोनों पाइप खोले, कुछ टाइम बाद आपने पहला पाइप बंद कर दिया, टैंक पूरा 18 मिनट में भरा। ये तो आपको पता चल गया इसकी एफिशिएंसी 3 और इसकी 2। 18 मिनट देख के आपको ये समझ आ गया इसने पूरा 18 मिनट चलाया 2 की एफिशिएंसी से, मतलब इसने 36 यूनिट भर दिया, 36 यूनिट भर दिया, 60 था 24 भरा होगा तो 24 इसने अकेले भरा होगा। 3 के हिसाब से 24 भरने में कितना टाइम लगाएगा, 8 मिनट। 8 मिनट आंसर लगा दोगे। इस तरह की कैलकुलेशन स्टूडेंट्स अब आपको ओरली करनी पड़ेगी। ओरली करना सीखो अब आप ऐसी कैलकुलेशन को। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अगले सवाल की तरफ देखते हैं। 40 प्लस क्वेश्चंस हैं जो जल्दी जल्दी हो जाएंगे, उन्हें ऐसे ही जल्दी निपटा देंगे ओरली कर करके, ठीक है। तीन pipe A B and C can fill cistern in 6 घंटे, ठीक है। After working at it together for 2 घंटे C is closed, A and B fill it in 7 घंटे more, time taken by C alone to fill the cistern, ठीक है। इसको ना थोड़ा सा लॉजिकली सोच कर देखो, A plus B plus C मिला के 6 घंटे ले रहे हैं, लॉजिकली सोचो अभी, फिर इसे ओरली भी करो। A plus B plus C मिला के 6 घंटे ले रहे हैं, दोनों ने 2 घंटे काम करा, ठीक है। कितने देर का काम रह गया, 4 घंटे का। A plus B plus C किसी काम को 4 घंटे में करते हैं, बट उसी काम को ए और बी ने 7 घंटे में करा, ए प्लस बी ने उसी काम को 7 घंटे में करा। मैं यहां से सी का निकाल सकता हूं। अब अगर मैं क्वेश्चन को देखता कि 2 घंटे बाद बंद कर दिया गया है और ए और बी ने 7 घंटे में करा है, तो यहां तक तो मैं समझ जाता कि ए बी सी ने जो काम 4 घंटे में करा है वो ए और बी ने 7 घंटे में करा है। जब भी ऐसे दो ग्रुप की अगर मेरे को कैलकुलेशन करनी हो और मुझे माइनस करना है, मेरे पास सीधा तरीका होता है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, 4 इंटू सेवन, दोनों को माइनस कर दो, 4 और 7 का डिफरेंस 3, 28/3 हो गया। 28/3 के हिसाब से सी ने काम करा है एक बार में। सी 28/3 के हिसाब से काम करेगा, ठीक है। 28/3 के हिसाब से कितना काम करा, 2/3। सी ने 2/3 काम करता 28/3 के हिसाब से, मतलब 2/3 कर रहा है 28/3 के हिसाब से, 3/3 करेगा 42/3 के हिसाब से, मतलब 14 घंटे में। नहीं समझे? दोबारा समझो, दोबारा इस चीज को आप समझ लो।
इसे रब कर दूं, फिर मैं आपको ये पूरा समझाता हूं दोबारा से। ये बड़ा इजी सवाल है और बड़ा ही शॉर्ट मेथड है ऐसे सवालों को करने का। देखो सबसे पहले एक चीज समझो, टोटल काम है छह घंटे का, ठीक है। इसे करा, इसको हमने करा है टू आवर्स का काम हमने करा है, तो टू आवर्स का काम करा है मतलब छह घंटे में होता तो वन बाई थ्री काम हो जाता है ना, वन बाई थ्री हो गया, टू बाई थ्री पेंडिंग है, ठीक है। अब ए प्लस बी को मिला के तुम मान लो वन, या फिर बड़ा वाला ए है ना, बड़ा वाला ए, ऐसा छोटा ही हमने बड़ा सा बना दिया। ए प्लस सी इस टू बाई थ्री काम को कितने टाइम में करते, चार घंटे में करते है ना, ये चार घंटे का काम बचा है। बट ए ने मतलब ए प्लस बी ने इस काम को कितने टाइम में करा है, सात घंटे में करा है, है ना। जब भी दो लोगों का काम करते हैं, अगर हम दो लोगों के लिए बात करते हैं ना, तो टोटल टाइम जो लिया जाता है वो दोनों का प्रोडक्ट कर दो आप। अगर मान लो, मैं यहाँ पे छोटे से मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ, एक्स किसी काम को ए दिन में कर रहा है, वाई किसी काम को बी दिन में कर रहा है, दोनों मिला के A B upon A plus B में करेंगे, ठीक है। अगर एक्स किसी काम को ए दिन में कर रहा है, एक्स प्लस वाई मिलके किसी काम को बी दिन में कर रहे हैं, तो अगर मुझे वाई का निकालना हो, वाई का हो जाएगा A B upon A minus B, मतलब दोनों का डिफरेंस ले लेंगे, ठीक है। ये इस तरह से होता है, इस चीज को आप याद रखना। अब हमने देखा अपने सवाल के अंदर, ब्लू कलर के मार्कर से लिखते हैं, हमने देखा अपने सवाल के अंदर कि जो टू बाई थ्री काम पेंडिंग है, ए बी सी तीनों मिलाकर उस काम को चार दिन चार घंटे में कर रहे हैं, और खाली ए और बी की बात करूं तो सात घंटे में कर रहे हैं। तो ए बी को मैंने इस तरह से सिंबल से रिप्रेजेंट कर दिया। अब क्या हो गया, अब ए प्लस सी उस काम को चार घंटे में कर रहे हैं और खाली ए उस काम को सात घंटे में कर रहा है। तो अगर मुझे खाली सी का निकालना है, मैं four into seven upon seven minus four कर सकता हूँ, दोनों का डिफरेंस लेना ना, चार और सात का, ये हो गया twenty eight by three. C अकेले इस काम को twenty eight by three time में करेगा। ये काम है कितना, ये टू थर्ड काम है, टू थर्ड काम है ना, पूरा काम कितने में करेगा, टू यूनिट काम को मतलब वो ट्वेंटी एट में कर रहा है, तो थ्री यूनिट काम को कितने, मतलब ट्वेंटी एट बाई थ्री में कर रहा है, थ्री यूनिट काम को कितने में करेगा, twenty eight by three into two into three मतलब फोर्टीन उसमें, बस यही आपका निकलना है। पर क्या मैं इसे ओरली नहीं कर सकता क्या, मैं इतना लिखूंगा भी क्यों यार, मेरा प्री लेवल का क्वेश्चन है, पीओ प्री में नहीं आएगा ऐसा, रेयर केस में आएगा, बट क्लरिकल प्री में तो आएगा। क्लरिकल प्री में जब आरआरबी क्लर्क प्री की कट ऑफ आपकी 76 77 नंबर आएगी 80 में से, आप पेन चलाते रह जाओगे क्या उसमें? पेन चला के थोड़ी ना सवाल करना होता है। आप देखोगे A plus B plus C छह घंटे में कर रहे हैं, दो घंटे काम करा मतलब टू थर्ड काम बचा है। ए और बी ने सात घंटे में कर दिया, मतलब A plus B plus C छः घंटे में, चार घंटे में जो काम करता है इन्होंने सात घंटे में कर दिया, मतलब फोर सेवन ट्वेंटी एट, दोनों का डिफरेंस तीन, मतलब सी अकेला उस काम को ट्वेंटी एट बाई थ्री में करता। सी अगर टू थर्ड काम ट्वेंटी एट बाई थ्री में कर रहा है तो पूरा काम कितने में करेगा? ट्वेंटी एट देख लो कौन सा ट्वेंटी एट के मल्टीपल्स में जाता है, चौदह होगा, अपने आप आंसर चौदह हो जाएगा, अदरवाइज आप निकाल सकते हो। टू थर्ड काम के लिए ट्वेंटी एट बाई थ्री लग रहा है तो पूरा काम करने के लिए फोर्टी टू बाई थ्री लगेगा, फोर्टी टू बाई थ्री मतलब फोर्टीन। ऐसे ओरली हो जाएगा, क्या करोगे पेन चला के। अगला सवाल देखते हैं। A tank can be filled with water by two pipes A and B together in 36 minutes. If pipe B stopped after 30 minutes, tank is filled in 40 minutes. ठीक है, अब यहां देखो ए और बी जिस काम को 6 मिनट में करते हैं, ए और बी जिस काम को 6 मिनट में करते, ए ने अकेला उस काम को 10 मिनट में करा। ए और बी जिस काम को 6 मिनट में करते, ए ने अकेले उस काम को 10 मिनट में करा। ठीक है, तो यहां से मैं निकाल लूं उस काम को, बी कितने टाइम में करेगा, 6 और 10 है ना, 6 और 10 क्या रहा, सिक्स इंटू टेन सिक्सटी और दोनों का डिफरेंस फोर, सिक्सटी बाई फोर मतलब 15। बी उसी काम को 15 मिनट में करेगा, यही मतलब हुआ इसका। अब वो 6 मिनट का काम बी 15 मिनट में कर रहा है। जिस काम को ए और बी 6 मिनट में करते, बी उसी काम को 15 मिनट में कर रहा है। तो 6 मिनट का जो काम है वो 36 मिनट में पूरा कर रहा है, मतलब वन बाई सिक्स काम हुआ। वन बाई सिक्स काम को बी ने छह सॉरी पंद्रह मिनट में करा, तो पूरा काम बी कितने टाइम में करेगा, फिफ्टीन इंटू सिक्स मतलब नब्बे मिनट। यह है इसको करने का ओरल अप्रोच। नहीं समझ आया तो जो मैंने बोला है उसे खुद से लिखो और फिर समझो। क्वेश्चन को रिवाइंड करके देखो, वीडियो को थोड़ा सा पीछे ले जाकर करो, दोबारा सुनो, मैं ऐसे लिख के नहीं कराऊंगा, ये ऐसे ही ओरली आपको सीखना पड़ेगा। मेरे चैनल पे, मेरे टेलीग्राम, व्हाट्सएप पर आप इसीलिए जुड़े हो ताकि आपकी स्पीड बने। स्पीड ऐसे ही बनेगी, ओरल करो, दोबारा से सुन लो। ए और बी किसी काम को 36 मिनट में कर रहे हैं, यहाँ पे टैंक भरने का मतलब काम कर रहे हैं, 36 मिनट में कर रहे हैं। 30 मिनट बाद हमने पाइप को बंद कर दिया, 6 मिनट का काम रह गया। अब वो 6 मिनट का काम ए ने अकेले करा, टैंक 40 मिनट में भरा मतलब ए ने अकेले 10 मिनट में करा। ए और बी 6 मिनट में उस काम को करते, ए ने अकेले 10 मिनट में करा, बी कितने टाइम में करेगा, सिक्स इंटू टेन अपॉन दोनों का डिफरेंस, छः और दस का डिफरेंस चार, सिक्सटी अपॉन चार मतलब पंद्रह मिनट। बी उस पूरे काम को पंद्रह मिनट में करता, मतलब ए और बी छत्तीस मिनट में जो काम कर रहे हैं उसका वन सिक्स्थ काम बी पंद्रह मिनट में कर रहा है। वन सिक्स्थ काम अगर बी पंद्रह मिनट में करेगा तो पूरा काम कितने में करेगा, फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी मिनट्स में। ऑप्शन डी नाइन्टी आपका आंसर आ गया। क्लियर है? अगला सवाल देखते हैं।
बारह पंप वर्क कर रहे हैं छह घंटे पर डे और रिजर्वायर को भर रहे हैं पंद्रह दिन में, ठीक है। तो ऐसे ही कितने पंप चाहिए होंगे जो नौ घंटे पर डे काम करें और बारह दिन में भर दें? ऐसे सवाल हमने टाइम एंड वर्क में करे थे, जहाँ मैन वाले करे थे, मल्टीपल मैन थे। यहाँ क्या है, बारह इंटू छः इंटू पंद्रह, ये किसके बराबर है, नंबर ऑफ पंप्स मैंने पी मान लिए, इंटू नौ इंटू बारह, बारह से बारह खत्म, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह, पी की वैल्यू आ गई दस। ऐसे दस पंप चाहिए। और ये कैलकुलेशन भी ओरली की जा सकती है। आप देखोगे बारह बारह तो कैंसिल आउट ही हो जाएगा, यहाँ पंद्रह छिक नब्बे हो जाएगा, वहां पे खाली नौ है तो पी की वैल्यू दस आई जाएगी। क्लियर? अगले सवाल पर चलते हैं। A cistern has two pipes. One can fill it with water in आठ घंटे, other can empty it in पांच घंटे। ठीक है, एक आठ घंटे में भर रहा है, दूसरा पांच घंटे में खाली कर रहा है। In how many hours will the cistern be emptied if both the pipes are open together when three-fourths of the cistern is already full of water? ठीक है, पहले देखो आठ और पांच का एलसीएम कितना है, चालीस है, मतलब चालीस यूनिट है, बट हमारे पास कितना भरा हुआ है, वो तीस यूनिट भरा हुआ है। थ्री फोर्थ भरा है ना, चालीस का थ्री फोर्थ कितना होगा, तीस यूनिट। तो हमें क्या करना है, हमें इस तीस यूनिट को खाली करना है। खाली किस हिसाब से होगा, आठ और पांच का चालीस लिया, मतलब जो पहला पाइप है जो फिल कर रहा है, ओरली समझना है, पेन नहीं चलाना है, मैं सिर्फ हाईलाइट करने के लिए चलाऊंगा। जो आठ घंटे वाला है ये एक, ये एक घंटे में पांच यूनिट भरेगा, जो पांच घंटे वाला है ये एक घंटे में आठ यूनिट खाली करेगा। इसका यही मतलब हुआ, पांच यूनिट भर रहा है, आठ यूनिट खाली हो रहा है, तो ओवरऑल एक घंटे में क्या हुआ, तीन यूनिट खाली होगा। एक घंटे में तीन यूनिट खाली होगा, मेरा थ्री फोर्थ का मतलब तीस यूनिट भरा हुआ है, तो तीस यूनिट खाली करने में कितना टाइम लगेगा, दस घंटा। अब अगर इस तरह का बेसिक सा सवाल चाहे पाइप एंड सिस्टर्न का हो या टाइम एंड वर्क का हो, ये आपको ओरली करना है। क्लियर? अब ऐसे दो केसेस वाले सवालों में या इस तरह के जब भी होंगे, इसमें आपको पेन नहीं चलाना, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। अभी प्रैक्टिस के टाइम पे गलतियां कर लो जी भर के, ताकि एग्जाम तक परफेक्शन हासिल कर लो। अगले सवाल पर चलते हैं। Three by four part of a tank is full of water. When 30 liter of water is taken out, the tank becomes empty. The capacity of the tank is. अरे वो तो बहुत ज़्यादा क्लियर है। थ्री फोर्थ जो टैंक है वही वही आपने खाली कर दिया थर्टी लीटर से, मतलब थर्टी लीटर की वैल्यू थ्री फोर्थ है, पूरा कितना हो जाएगा फोर्टी लीटर। ये तो बिल्कुल बेसिक सा बच्चों का सा सवाल है, एग्जाम के मतलब का नहीं है, खाली कॉन्सेप्ट समझने के लिए काफी है। अगला सवाल देखते हैं। One pipe fills a water tank three times faster than than another pipe. ठीक है, एक पाइप की एफिशिएंसी थ्री हो गई, दूसरे पाइप की एफिशिएंसी वन हो गई। दोनों पाइप को एक साथ हमने खोला, ठीक है, तो 36 मिनट में भर दिया। एक की एफिशिएंसी 3, एक की एफिशिएंसी 1, दोनों को एक साथ खोला तो 36 मिनट में भर दिया। How much time will the slower pipe take alone to fill the tank? Slower pipe जो है जिसकी एफिशिएंसी 1 है वो पूरे को कितनी देर में भरेगा? वो 36 इंटू फोर अपॉन वन मतलब 36 इंटू फोर मतलब 144 मिनट। 144 मिनट का मतलब 2 घंटे 24 मिनट। अब ऐसा सवाल अब एटलीस्ट आपको ओरली करना सीखना है, अब इसमें ओरली ही करो। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। दो pipe A and B can fill a cistern in 37 one by two minute and 45 minutes. ठीक है, both the pipes are open, the cistern will be just the, the cistern will be filled just in half hour if pipe B is turned off after. ठीक है, अब इसमें क्योंकि 37.5 आ गया है ना, ये, ये दिक्कत वाली चीज है, तो यहाँ पे मैं यही बोलूंगा ऐसे में आप लिख लो। अगर आप यहाँ कैलकुलेट ओरली ना कर पाओ तो डेसिमल वाली कैलकुलेशन को ओरली मत करो, वो लिख कर कर लो। ए कितने देर में कर रहा है? 37.5 में। 37.5 का मतलब क्या होता है? 75 बाई 2। ठीक है, तो फिलहाल मैं इसको यहाँ पे 75 लिखता हूँ। 75 बाई 2 में। बी कितने में कर रहा है? 45 में। एलसीएम लेने के लिए मैं 2 को काउंट नहीं करूंगा, मैं खाली 75 और 45 का एलसीएम लूंगा। 75 45 का एलसीएम आता है 225। कैसे? एक 15 फाइव ज़ा होता है, एक 15 थ्री ज़ा होता है। 15 तो कॉमन हो गया, इसको 5 से, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दो या इसे 5 से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, अब ये अगर 75 बाई 2 चल रहा है, ठीक है, ये कितना काम करेगा एक बार में? 3 यूनिट। बट क्योंकि ये अपॉन 2 है तो वो 2 यहाँ मल्टीप्लाई हो जाता है और ये एक बार में 6 यूनिट काम करता है। ठीक है, ये एक बार में कितना करेगा? 5 यूनिट। अब एक चीज देखो, टोटल हमें 225 यूनिट भरना है। ठीक है, सिस्टर्न पूरा आधे घंटे में भरा है, एग्जैक्ट आधे घंटे में, मतलब मिनट्स की बात हो रही है ना, तो 30 मिनट में। पाइप बी को हमने बंद कर दिया बीच में ही, तो मतलब पाइप ए पूरे टाइम चला होगा। अब यहां से पाइप ए पूरे टाइम चला 6 के हिसाब से तो 180 मिनट। पाइप ए ने 180 यूनिट भर दिया ना 30 मिनट में, है ना, कितना बचा? 45 यूनिट। 45 यूनिट इसने कितनी देर में भरा होगा 5 के हिसाब से? 9 मिनट में। क्लियर? नहीं समझ आया आपको कोई क्वेश्चन तो एक बार वीडियो में उस क्वेश्चन को दोबारा से सुनो, जो मैं बोल रहा हूं उसे लिख लो, समझ आ जाएगा। नहीं आता फिर भी तो मुझसे कमेंट में, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर पूछ सकते हो। अगले सवाल पर चलते हैं।
A tap can empty a tank in one hour. Second tank second tap can empty it in thirty minute. दोनों टैप को एक साथ बोले तो बताओ कि पूरे टैंक को एम्प्टी करने में कितना टाइम लगेगा? भाई, एक की एफिशिएंसी दो है, एक की एफिशिएंसी एक है। दोनों का एलसीएम एक घंटा आएगा, एफिशिएंसी तीन हो जाएगी, तीन के हिसाब से एक घंटे के लिए कितना लगेगा? बीस मिनट। भाई ये तीस मिनट ले रहा है, ये एक घंटा मतलब साठ मिनट ले रहा है, तो एफिशिएंसी इसकी टू हो गई, इसकी वन हो गई ना। क्लियर? अगला सवाल देखते हैं। अब थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हैं अपने क्वेश्चंस का धीरे धीरे। ए बी और सी किसी एम्प्टी सिस्टम को 10 मिनट में फिल करेंगे, ए अकेला उसे 30 मिनट में करेगा, बी अकेला 40 मिनट में करेगा, तो बताओ सी कितने में करेगा? ये आपको होमवर्क क्वेश्चन है, आप लोग इसको कमेंट्स में बताएंगे। क्लियर है? अगला चलते हैं। दो pipe A and B separately किसी सिस्टम को 60 और 75 मिनट में भरते हैं। तीसरा पाइप है जो कि उसमें लीक कर रहा है। If all the three pipes are simultaneously open, cistern is full in 50 minute, तो थर्ड पाइप अकेले कितने टाइम में उसे खाली करेगा? इस तरह के सवाल आप करते आ रहे हैं। ए 60 मिनट लेता है, बी 75 मिनट लेता है, A plus B plus C मिला के 50 मिनट लेते हैं। इसका एलसीएम ले लो, एलसीएम लेना ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। 50 का देखो 300 मल्टीपल आएगा, कॉमन मल्टीपल है 150, नहीं 150 मल्टीपल नहीं है, 300 कॉमन मल्टीपल है, 300 एलसीएम आ गया। इसकी वैल्यू 5 हो गई, इसकी वैल्यू 4 हो गई, इसकी वैल्यू 6 हो गई। 5 और 4 9 और 9 और ये 6 माइनस कर नहीं, ठीक है। अब आप इसमें सी का निकालोगे ना, तो ए और बी मिला के 5 कर रहे हैं, 5 और 4 9 कर रहे हैं, ए बी और सी मिला के 6 कर रहे हैं, मतलब सी की वैल्यू कितनी हो गई, 3 हो गई। सी की वैल्यू 3 हो गई, उसे 300 यूनिट का काम करना है तो कितने टाइम में खाली करेगा, 100 मिनट में। क्लियर? अगले सवाल की तरफ चलते हैं। एक पाइप है जो किसी टैंक को 3 टाइम फास्टर भर रहा है दूसरे पाइप से, दोनों पाइप को एक साथ करा 36 मिनट में। सेम क्वेश्चन हम कर चुके हैं। ओरली आप लोग इसको करो होमवर्क में और कोशिश करो इसे खुद से कर लो, मेरे को ओरली इसका आंसर निकाल कर दो। दो पाइप है ए एंड बी, वो किसी टैंक को फिल करते हैं 20 और 24 मिनट में, और एक तीसरा पाइप है सी जो 3 गैलन पर मिनट के हिसाब से खाली करता है। तीनों पाइप्स को ओपन कर दिया तो उसे 15 मिनट लगे, तो टैंक की कैपेसिटी बतानी। अब ये बढ़िया वाला सवाल है, देखो क्या है। ए की ए कितने में कर रहा है 20 में, बी कितने में कर रहा है 24 में, A plus B plus C कितने में कर रहे हैं 15 में। ठीक है, 20 24 15 एलसीएम निकालोगे तो एलसीएम आ जाएगा 120, इसकी वैल्यू हो गई 6, इसकी वैल्यू कितनी हो गई 5, इसकी वैल्यू कितनी हो गई 8, मतलब 6 और 5 11 हो गया, तो सी की वैल्यू आ गई यहाँ से माइनस तीन।
सी की वैल्यू माइनस तीन आ गई ना। ए और बी एक टोटल मिलके ग्यारह कर रहे हैं, बट अगर उनमें सी के साथ मिल जाते तो आठ करते, तो सी की वैल्यू तीन आ गई माइनस, ठीक है, क्लियर। सी एक मिनट में तीन यूनिट खाली कर रहा है, ठीक है। टोटल खाली करने में कितना करेगा, चालीस मिनट, ठीक। अब ये जो इसका तीन है, ठीक है, इसका मतलब है तीन गैलन्स। सी एक मिनट में तीन यूनिट खाली कर रहा है ना 120 में से, और वैसे क्वांटिटी वाइज कितना कर रहा है, तीन गैलन पर मिनट। अगर एक मिनट में तीन यूनिट काम कर रहा है, वो तीन यूनिट का मतलब तीन गैलन है, तो 120 यूनिट का मतलब कितना हो गया, 120 गैलन्स। गैलन्स एक वॉल्यूम जैसी क्वांटिटी होती है, जैसे लीटर होता है उस तरह से क्वांटिटी होती है गैलन्स। क्लियर। अगले सवाल पर चलते हैं। दो पाइप है जो किसी सिस्टम को बारह और पंद्रह मिनट में भर रहे हैं, दोनों को एक साथ ओपन करा, तीन मिनट के बाद पहले को बंद कर दिया, दूसरा कितना टाइम लगाएगा। ओरली करो, बारह और पंद्रह है, एलसीएम साठ आएगा, एलसीएम साठ आएगा तो पी की वैल्यू पाँच हो जाएगी और क्यू की वैल्यू चार हो जाएगी, जो वन मिनट की है एफिशिएंसी वाली, ठीक है। तीन मिनट के बाद पहले पाइप को क्लोज कर दिया तो पहले पाइप ने कितना भरा होगा, पाँच थी या पंद्रह, टोटल पंद्रह भरा होगा पहले पाइप ने। तो दूसरे पाइप को टोटल कितना भरना पड़ेगा, पैंतालीस। पैंतालीस भरने के लिए वो कितना टाइम लगाएगा, या ऐसा देखो शुरू के तीन मिनट तक दोनों पाइप एक साथ चले, एक ने पाँच भरा एक ने चार भरा पर यूनिट, तो तीन मिनट में सत्ताईस भर दिया, ठीक है। अब तीन मिनट बाद कितना बचा है सत्ताईस भरने के बाद, सत्ताईस भरने के बाद थर्टी थ्री यूनिट बचा है। थर्टी थ्री यूनिट को पाइप क्यू भरेगा, क्यू किस हिसाब से भर रहा है, चार, चार यूनिट पर मिनट, थर्टी थ्री में कितना लगेगा, सवा आठ मिनट। भाई बत्तीस यूनिट आठ मिनट में भर लेगा, फिर one unit one by four minute में, मतलब सवा आठ minute, eight one by four minute. ये रहा आपका आंसर इसका ऑप्शन ए। ये तो आप इस तरह से सीख सकते हो ना, ओरली तो बोल सकते हो ना। अब आप, अब तो एटलीस्ट ओरली बोलने का टाइम आ गया है, है ना। अगला सवाल देखते हैं। पाइप ए और बी टैंक को फिल कर रहे हैं पाँच और छह घंटे में, बहुत बढ़िया बात है, अच्छी बात है कर रहे हो तो। पाइप सी उसे बारह घंटे में खाली भी कर रहा है, वाह। टैंक आधा भरा हुआ है, तीनों पाइप को हमने एक साथ ओपन कर दिया है, टैंक कितनी देर में भरेगा? बेटा इजी सवाल है, होमवर्क क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, आप लोग इसे करेंगे होमवर्क में। कमेंट्स में मेरे को आप इनके आंसर देंगे। एंड इस वीक में मुझे जितने भी आपकी वीडियोस हैं जिनमें मैंने आपसे कमेंट्स का बोला है, स्ट्रिक्टली Telegram वाले बच्चों के लिए है, मैं सबके देखूंगा किसने कमेंट्स में आंसर करे हैं, कमेंट्स में आंसर नहीं करे हैं। अगला सवाल देखते हैं।
अगला सवाल देखते हैं। एक सिस्टर्न है जिसके अंदर दो टैप हैं, बारह और पंद्रह मिनट में जो उसे फिल कर रहे हैं, और एक एग्जॉस्ट टैप है। जब तीनों टैप को ओपन कर दिया तो 20 मिनट लगेंगे to fill the empty cistern. Exhaust tap उसे कितनी देर में खाली करेगा? ओरली आप इसको प्रैक्टिस करोगे, आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है ये, कमेंट्स में आप मेरे को इसका आंसर देंगे। क्लियर है? अब इस तरह का सवाल कोई आएगा तो वो आपको होमवर्क ही रहेगा। ऐसे सवाल आपको करा चुका हूँ और टाइम एंड वर्क करने की वजह से इस तरह के सवाल अब आप ओरली भी कर सकते हैं, वरना ओरली जल्दी से सुन लो तो नहीं, आप इसे खुद से ही करोगे। A cistern is filled up in पाँच घंटे and it takes six hours when there is a leak in the bottom. If the cistern is full, in what time shall the leak empty it? ये भी आपको होमवर्क है। वेरी गुड, ऐसे सवाल आते जाएंगे। इसमें क्या है, pipe A and B running together can fill a cistern in छः मिनट। ठीक है, ए और बी छः मिनट में सिस्टर्न को भर रहे हैं। B take five minute more than A to fill the cistern, then the time in which A and B will fill the cistern separately will be. ठीक है, बी जो है ए से पाँच मिनट ज़्यादा ले रहा है भरने के लिए, बी ए से पाँच मिनट ज़्यादा ले रहा है। ठीक है, अब ये देखो आपको ए और बी का टाइम बताना है, तो ए का टाइम ऑब्वियस सी बात है कम होगा। क्या ऑप्शन बी ऐसा हो सकता है? बिल्कुल नहीं। ऑप्शन डी ऐसा हो सकता है? बिल्कुल नहीं। तो या तो ऑप्शन ए आएगा या ऑप्शन सी आएगा या ऑप्शन ई आएगा। पहले हम इसे करने का तरीका देखते हैं कि सब्जेक्टिवली ऐसा कैसे किया जाता है। हमने माना कि ए किसी पाइप को भरने, किसी इसको जो भी है टैंक को भरने के लिए एक्स मिनट ले रहा है, तो बी उसे भरने के लिए एक्स प्लस फाइव मिनट्स लेगा। दोनों का आप एलसीएम लेगा, ये एक्स एक्स प्लस फाइव हो जाएगा, ये इसकी एफिशिएंसी निकल कर आएगी एक्स प्लस फाइव, इसकी एफिशिएंसी निकल कर आएगी एक्स, है ना। टोटल हो जाएगा two x plus five. Two x plus five से आपको x x plus five fill करना है और ये दिया हुआ है आपको छः मिनट। एक तो ये तरीका है ना, क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक बन जाएगी, फालतू का तो सवाल हो जाएगा। नहीं, ऐसे नहीं करना ना, इसे आप इसको आप ऑप्शन से निकाल लो। क्यों? क्योंकि दोनों ऑप्शन की हेल्प से जो भी निकलेगा वो तो छह मिनट निकलेगा ना। अब जो छह मिनट निकलेगा ये, तो आप एक काम कर लो, मैंने आपको बताया था जब भी आपको दो का डायरेक्ट निकालना हो आप दोनों का मल्टीप्लाई कर दो और दोनों को ऐड कर दो। इसका क्या आएगा, पंद्रह इंटू ट्वेंटी अपॉन पंद्रह प्लस ट्वेंटी। इसका क्या आएगा, ten into fifteen upon ten plus fifteen. देखते ही पता चल रहा है कि ये पैंतीस है और ये पच्चीस है और ये डेढ़ सौ है, तो पच्चीस ठीक डेढ़ सौ होता है, तो ये ऑप्शन आ गया आंसर। सिंपल, सीधा सीधा। अगला सवाल देखते हैं।
Two pipes can fill a tank in 10 घंटे एंड 12 घंटे रेस्पेक्टिवली। तीसरा टैंक उसे 20 घंटे में खाली कर रहा है, तीनों को एक साथ खोल दिया तो टैंक कितनी देर में फिल होगा? होमवर्क है बट फिर भी ओरली सुन लो क्योंकि मैं पीछे ओरली बोल नहीं पाया था। 10 12 20 एलसीएम कितना आ जाएगा? 60 आ जाएगा। 10 वाले की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 6, 12 वाले की 5 और 20 वाले की 3। 6 और 5 11, 3 वाला उसे खाली करेगा तो वैल्यू कितनी हो जाएगी? 8। 8 के हिसाब से 60 भरना है तो आंसर आ जाएगा 7.5 घंटा। अब ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ओरली प्रैक्टिस करो, ओरली नहीं हो रहा तो लिखो, लिखने के बाद जो लिखा है उसे मुंह से बोलो, ओरली खुद को समझाओ कैसे होगा। अगले सवाल पर चलते हैं। A pipe can fill a cistern in 6 घंटे due to leak it in bottom, it is filled in 7 घंटे when the cistern is full। कितने टाइम में ये खाली कर देगा? ये आप खुद से करेंगे, होमवर्क है आपका। अब ये आपका होमवर्क है। तीन पाइप 6, 8 और 12 मिनट में टैंक को फिल करते हैं। पाइप सी को हमने 6 मिनट बाद क्लोज कर दिया, अब बताओ कितने टाइम में टैंक भरेगा? सिंपल है, ज़्यादा टफ नहीं है। ए 6 मिनट ले रहा है, बी 8 मिनट ले रहा है, सी 12 मिनट ले रहा है। आपने क्या करा, 6 8 12 का एलसीएम लिया 24, इसकी वैल्यू हो गई 4, इसकी हो गई 3, इसकी हो गई 2। हमने क्या करा, टैंक भरने से 6 मिनट पहले सी को हमने बंद करा है, ठीक है, 6 मिनट पहले, तो 6 मिनट ए और बी ने मिला के काम करा होगा, ए और बी ने 6 मिनट काम करा होगा ना, तभी तो। अब एक बात बताओ मुझे, अगर ए बी और सी तीनों एक साथ काम कर रहे हैं तो 4 और 3 7 और 2 9, 9 यूनिट काम हो गया, तो 6 मिनट तो बनता ही नहीं है इसमें। डेटा इनएडिक्वेट, डेटा इनएडिक्वेट हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। दो टैंक है, जो दो पाइप है जो या टैप है जो टैंक को फिल कर रहे हैं और एक खाली कर रहा है। जब तीसरा टैप बंद है तो 10 और 12 मिनट में भर सकते हैं। अगर तीनों टैप को ओपन किया हुआ है तो 15 मिनट में भर रहे हैं। अगर पहले दो टैप क्लोज हैं तो तीसरा टैंक कितने टाइम में एम्प्टी करेगा? अगेन होमवर्क है आपका। अगला सवाल देखते हैं। A cistern has two tap which fills it in 12 and 15 minute respectively. There is also a waste pipe in the cistern. तीनों को हमने खोल दिया तो सिस्टर्न खाली करने में 20 मिनट लग रहे हैं। तो आपको बताओ कि वेस्ट पाइप कितनी देर में सिस्टर्न को खाली करेगा? अगेन आपका होमवर्क क्वेश्चन है। इस तरह के सवाल अब मैं आपको और नहीं कराऊंगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो दो टैप है, एक 20 मिनट में भर रहा है, एक 30 मिनट में भर रहा है। एक आउटलेट टैप है exactly at half level of the rectangular tap which can pump out 100 litre of water per minute. If the outlet tap is open then it take 24 minutes to fill an empty tank. What is the volume of the tank? अब इसमें वॉल्यूम पूछ लिया तो बड़ा मजेदार सवाल है। देखो क्या है, एक टैप माना ए जो कि 20 मिनट ले रहा है, एक टैप माना बी जो कि 30 मिनट ले रहा है। ठीक है, A plus B plus C करा, ये 24 मिनट ले रहा है। ठीक, अब हमने क्या करा, हमने तीनों का एलसीएम लिया है, एलसीएम 120 आया, इसकी वैल्यू आई 6, इसकी वैल्यू आई 4 और इसकी वैल्यू आई 5। मतलब एक बार में 10 यूनिट भर रहा है, बट अगर खाली भी करेगा तो एक बार में 5 ही यूनिट भरेगा, मतलब सी की वैल्यू है 5। ठीक है, अब सी एक मिनट में 5 यूनिट काम कर रहा है, जो भी काम कर रहा है, चाहे भर रहा हो खाली कर रहा हो, सी का काम एक मिनट में 5 यूनिट है और 5 यूनिट की वैल्यू कितनी है, 100 लीटर, 100 लीटर। टोटल कितना है 120। अब देखो 5 की वैल्यू अगर 100 है तो 120 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये 2400 हो जाएगी। ये रहा twenty, 2400 लीटर आंसर इसका। अगला सवाल देखते हैं। दो tap can separate can separately fill a cistern in 10 and 15 minute. When the waste pipe is open they can together fill in 18 minute. Waste pipe ये आपको होमवर्क है, ये आप खुद से करेंगे। Pipe P and Q would fill a cistern in 24 and 32 minute. Both pipe are kept open. Which should pipe be turned off so that the cistern may be just filled in 16 minute. Concept मैं आपको करा चुका हूँ, ये भी आपको होमवर्क है, नहीं होता तो आप मेरे से पूछेंगे। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 33 भी आप लोगों का होमवर्क है। अब कुछ अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं। अब pipe can fill a tank in 15 minute, दूसरा पाइप जो है 10 मिनट ले रहा है। ए ले रहा है 15 मिनट, बी ले रहा है 10 minute, third pipe can empty the tank in 5 minute, C ले रहा है 5 मिनट। एलसीएम कितना आ जाएगा 30, इसकी वैल्यू 2, इसकी वैल्यू 3, इसकी वैल्यू 6 माइनस की, मतलब टोटल का माइनस वन हो रहा है। ठीक है, पहले दो पाइप को हमने 4 मिनट के लिए ओपन करा, मतलब 2 और 3 5, 5 इंटू फोर मतलब 20 यूनिट ओपन हो गया। अब तीसरा पाइप भी ओपन हो गया, तो ये 20 यूनिट ही तो खाली करेगा। 20 यूनिट खाली करने के लिए कितना टाइम लगाएगा, 20 मिनट्स। अगला सवाल देखते हैं। सिस्टम के 3 पाइप हैं, ए और बी 5 और 6 घंटे में भर रहे हैं, सी 2 घंटे में खाली कर रहा है। ठीक है, ए बी सी आर को ओपन करा 2 3 और 4 बजे। अब बताओ सिस्टम कब खाली होगा, ये भी मज़ेदार है। ए का हमने लिया 5, बी का हमने लिया छः, सी का हम लोगों ने लिया दो। ठीक है, क्या हुआ, पाँच छः दो का एलसीएम कितना आ गया, तीस। ठीक, तीस एलसीएम आया, दैट मीन्स इसकी वैल्यू कितनी हो गई छः, इसकी वैल्यू हो गई पाँच और इसकी वैल्यू हो गई पंद्रह। ठीक है, सी को हमने माइनस पंद्रह, सी को हमने ओपन करा है चार बजे तक, तो आप देखो चार बजे तक ये कितना भर गया, चार बजे तक इसने दो घंटे भरा और इसने एक घंटा भरा, मतलब बारह और सत्रह। अब चार बजे से इनका काम कितना होगा, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और माइनस का पंद्रह मतलब माइनस का चार, एक घंटे में माइनस का चार भरेगा या फिर एक घंटे में चार यूनिट खाली होगा। आपको खाली कितना करना है, सत्रह यूनिट। सत्रह यूनिट खाली करने में कितना टाइम लगेगा, सवा चार घंटा। सवा चार घंटा कब से, शाम के चार बजे से। शाम के चार बजे से सवा चार घंटे बाद कितना टाइम बजेगा, सवा आठ। क्लियर। अगला सवाल देखते हैं। दो पाइप फंक्शन कर रहा है साइमल्टेनियसली, तो रिजर्वायर एक नौ घंटे में भर रहा है। एक पाइप साढ़े सात घंटा फास्टर लेता है दूसरे से, तो आपको बताना है कि दूसरा पाइप कितनी देर में रिजर्वायर भरेगा। ऐसा सवाल हम एक पीछे कर चुके हैं ऑप्शन की हेल्प से। ठीक है, इसको थोड़ा सा अलग है ये उससे, इसको भी करते हैं। चलो देखते हैं कैसे होगा। मान लो तो एक पाइप ए है जो एक्स में भर रहा है, ठीक है, एक पाइप बी है जो क्या ले रहा है एक्स प्लस साढ़े सात घंटे, मतलब x plus fifteen by two, साढ़े सात घंटे को फिफ्टीन बाई टू लिख सकते हैं ना, है ना। अब देखो जब हमने बोला कुछ नहीं होता तो हम बेसिक पर जाते हैं। ये एक घंटे में कितना भरेगा, वन बाई एक्स भरेगा। ये एक घंटे में कितना भरेगा, one upon x plus fifteen by two, इतना एक घंटे में भरेगा। टोटल टैंक एक घंटे में कितना भर रहा है, वन बाई नाइन, यही होता है। One upon x plus one upon, ये हो जाएगा two upon two x plus fifteen, it is equals to one upon nine. Clear. इस इक्वेशन को सॉल्व करो, देखो कौन सी वैल्यू से, यहाँ से ऑप्शन से वैल्यू उठा के पुट करो और देखो किससे इसका आंसर आ रहा है। वैल्यू पुट करो, डायरेक्ट मत करो, वैल्यू पुट करो। एक बार पंद्रह रखो, एक बार बीस रखो, एक बार पच्चीस रखो, एक बार तीस रखो एक्स की जगह, और देखो एक्स की कौन सी वैल्यू रखने पर इस इक्वेशन का सम वन बाई नाइन आता है। होमवर्क है, आप इसे करके बताएंगे। अब सीखो इस तरह के सवाल करना खुद से। अगले सवाल पर आते हैं। दो पाइप अकेले काम कर रहे हैं छत्तीस मिनट और पाँच मिनट में। एक वेस्ट पाइप है सी, पहले हमने ए और बी को खोला, फिर सात मिनट बाद हमने सी को खोला, तो आपको बताना है टैंक कितनी देर में फुल होगा। ये भी आपका होमवर्क है। अगर कोई अलग सा सवाल आएगा तो वो मैं आपको कराऊंगा, अदरवाइज आपके होमवर्क क्वेश्चन है।
क्वेश्चन थर्टी एट देखते हैं। एक कंटेनर है मस्टर्ड ऑयल का, 11 केजी ऑयल जो है लीक हो रहा है पर डे, तो ये 50 दिन चलेगा। 15 केजी लीक हो रहा है पर डे, तो ये 45 डेज चलेगा। हमें बताना है कितने दिन ऑयल चला अगर कोई भी लीकेज नहीं होती। ठीक है, तो हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए इसकी क्वांटिटी कितनी है या फिर ये कितने दिन चल सकता है। ठीक, दूसरा, अगर एक कंटेनर से लीक हो रहा है और वो यूज भी हो रहा है, मतलब कुछ क्वांटिटी यूज भी हो रही होगी, तो हम मान लेते हैं कि क्वांटिटी क्यू, क्वांटिटी को क्यू से स्पेल करते हैं, तो हमने क्यू इनिशियल ले लिया, क्यू नाम की इसकी क्वांटिटी है तो डेली यूज होती है, इज यूज्ड डेली। ठीक है, अगर क्यू प्लस इलेवन, जो इलेवन लीक हो रहा है ये भी तो डेली निकल रहा है, क्यू प्लस इलेवन अगर चलता है, ठीक है, डेली बेसिस पर इतना खर्च हो रहा है तो पचास दिन चलेगा। और अगर क्यू प्लस पंद्रह चल रहा है तो पैंतालीस दिन चलेगा। ये मतलब हुआ क्योंकि यही टोटल क्वांटिटी निकलेगी Q plus eleven into fifty या फिर Q plus fifteen into forty five. तो टोटल क्वांटिटी के लिए हम लोग क्या करेंगे, फर्दर इसे सॉल्व करेंगे, पचास क्यू प्लस पाँच सौ पचास it is equal to पैंतालीस क्यू प्लस पंद्रह को पैंतालीस से मल्टीप्लाई करो, पंद्रह चौक साठ, छह सौ, पंद्रह पंद्रह पचहत्तर, सिक्स सेवेंटी फाइव। ये मेरा कितना था, पचास क्यू चल रहा है, थोड़ा साफ लिख देता हूँ, पचास क्यू, पचास क्यू पैंतालीस क्यू डिफरेंस कितना रहा, पाँच क्यू। फाइव क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, ये डिफरेंस कितना है वन ट्वेंटी फाइव, क्यू की वैल्यू आ गई पच्चीस। अब किसी भी इक्वेशन में क्यू की वैल्यू पच्चीस डाल दो, इसमें डाल देते हैं, क्यू की जगह पच्चीस डालोगे, पच्चीस और पंद्रह पैंतालीस, सॉरी चालीस, चालीस को पैंतालीस से मल्टीप्लाई करोगे तो अट्ठारह सौ। टोटल क्वांटिटी कितनी आ जाएगी अट्ठारह सौ, यहां लिख दे रहा हूं अट्ठारह सौ। ठीक है, अट्ठारह सौ है डेली, क्यू हमने डेली बोला था, डेली पच्चीस यूज हो रहा है, तो अट्ठारह सौ को पच्चीस से डिवाइड करो, आपका आ जाएगा कि कितने दिन चलेगा। अट्ठारह सौ को पच्चीस से डिवाइड करोगे, अट्ठारह चौक बहत्तर होते हैं, तो बहत्तर दिन चलेगा। क्लियर। अगला सवाल देखते हैं, चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं। थर्टी नाइन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तीस घंटे लगा रहा है कोई इनलेट पाइप टैंक को भरने में। जब ऐसे पांच इनलेट पाइप खोल दिए गए और कोई दूसरे चार आउटलेट पाइप खोल दिए गए एक साथ में, तो टैंक पूरा दस घंटे में भर रहा है। कितना टाइम लगेगा ऐसे आउटलेट पाइप को पूरा टैंक खाली करने में जब वो अपने वॉल्यूम का आधा भरा होगा। ठीक है, सबसे पहले देखो यहाँ पे वॉल्यूम की बात हो गई है, ठीक, तो अब देखो, हम मान लेते हैं जो इनलेट पाइप है, ठीक है, क्योंकि यहाँ वॉल्यूम की बात हो रही है, एक इनलेट पाइप जो एक बार में पानी फेंक रहा है या पानी भर रहा है, उसको हमने मान लिया ए, ए यूनिट वॉल्यूम है उसका, ठीक है। तीस पाइप है या फिर मतलब तीस घंटे हैं, तीस घंटे में कितना भरेगा, थर्टी ए, ठीक। अब आउटलेट पाइप जो है वो उसको खाली कर रहा है, उसका वॉल्यूम है बी, ठीक। अब हमारे पास क्या हुआ, पाँच इनलेट पाइप मतलब फाइव इंटू ए और चार आउटलेट पाइप, आउटलेट पाइप खाली करेंगे मतलब फोर इंटू बी। इन्होंने कितने टाइम में भरा, दस घंटे में। दस घंटे में कितना भरा, थर्टी ए, क्योंकि वॉल्यूम तो थर्टी ए है ना इसका। यहां से अगर मैं ए और बी का रेशियो निकालूं तो fifty, fifty A minus forty B is equals to thirty A, ये आ जाएगा A is equals to two B, A is equals to two B. अब आधा टैंक खाली करना है ना हमें, आधे टैंक का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, फिफ्टीन ए। खाली कौन कर रहा है, पाइप, एक आउटलेट पाइप। आउटलेट पाइप कितना खाली करता है, बी यूनिट के हिसाब से। बी की वैल्यू, ए की वैल्यू टू ए है, मतलब fifteen into two B upon B, B से बी खत्म, मतलब थर्टी, मतलब थर्टी घंटे में आउटलेट पाइप आधे टैंक को खाली कर देगा। क्लियर? अगला सवाल देखते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखते हैं। Water flows at three metre per second through a pipe of radius four centimetre. आप देखो कुछ इस तरह का पाइप होता है, है ना, इसका ये जो है ना, ये रेडियस आपको दे रखा है थ्री, ये रेडियस आपको दिया हुआ फोर सेंटीमीटर। जब आप वॉल्यूम निकालोगे ना, वॉल्यूम आप निकालते हो, इसका एरिया निकालते हो, ये जो सर्कुलर सेक्शन होता है इसका area pi R square multiply by जो रेट ऑफ फ्लो होता है, रेट ऑफ फ्लो, ठीक है। तो इसका वॉल्यूम क्या निकल कर आएगा, कितना पानी बह रहा है, एक बार उसका वॉल्यूम निकालते हैं हम लोग, क्योंकि हमें इसमें क्या पूछा है आगे, आगे पूछा है कितने टाइम में ये इतना वाला डीप इसको भरेगा, ठीक, कितने टाइम में इतना भर देगा, ठीक है। तो इसका ये आ जाएगा twenty two upon seven multiply by R कितना है, फोर सेंटीमीटर। ये देखो ये सेंटीमीटर है और ये मीटर्स में गिवन है, ठीक है। Twenty two upon seven multiply by four upon hundred into four upon hundred multiply by three, ठीक है। ये इसका वॉल्यूम आ जाएगा, volume of the water flowing per second, ठीक। इसको आप लोग सॉल्व करोगे क्या आएगा निकल कर। अब टाइम कितना लग रहा है टैंक को भरने में, टैंक को भरने में कितना टाइम लग रहा है? टैंक को भरने में लगेगा, पहले तो टैंक का वॉल्यूम निकालो आप। टैंक का वॉल्यूम कितना है? 40 मल्टीप्लाई बाई 30 मल्टीप्लाई बाई 8, ठीक है, ये वॉल्यूम है टैंक का। इस वाले वॉल्यूम के हिसाब से ये भरेगा तो टाइम कितना लगेगा? इस पूरे वॉल्यूम से आप इसे डिवाइड कर दो, 22 upon seven into four upon hundred into four upon hundred into three. चार से ये जाएगा टेन टाइम्स, तीन से ये जाएगा टेन टाइम्स, चार से ये जाएगा टू टाइम्स, दस दस सौ दो सौ, ये वैल्यू हो गई दो सौ। Multiply by seven into hundred into hundred upon twenty two. अब ये जो पूरा चल रहा है ना, ये पूरा चला है सेकंड्स में, क्योंकि यहाँ पे हमें ये पर सेकंड दिया हुआ था तो वॉल्यूम भी हमारा सेकंड के हिसाब से आया। हमें ऑप्शन चाहिए आवर्स में, तो हम इसे छत्तीस सौ से भी मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर? छत्तीस सौ से मल्टीप्लाई करें, दो जीरो से दो जीरो गया, ये हमारा कितना गया, चार से काटा नौ टाइम्स, ये चार से काटा पच्चीस टाइम्स, इसे हमने दो से काटा ग्यारह टाइम्स, इसे हमने दो से काटा सौ टाइम्स। अब हमारे पास कितना हो गया, वन सेवन फाइव ना पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर double zero upon ninety nine, one seven five double zero upon ninety nine. Clear? इसको आप क्या करोगे, कोई एक जीरो की गलती शायद हो सकती है, इसको आप अप्रोक्सीमेशन में इसे हंड्रेड मान लोगे। अगर ये हंड्रेड होता वैल्यू हमारी वन सेवेंटी फाइव आती। सारे ऑप्शन देखो दूर दूर है ना, ये ऑप्शन, ये ऑप्शन, ये ऑप्शन, ये ऑप्शन दूर दूर है। अगर ये हंड्रेड होता तो वैल्यू वन सेवेंटी फाइव आती, हमारी हंड्रेड से जरा सी कम है तो जरा सी वैल्यू ज्यादा आएगी। वन सेवेंटी फाइव से जरा सी वैल्यू कितनी ज्यादा आएगी, इसके अंदर वन पॉइंट सेवन फाइव ऐड कर दो वन सेवेंटी फाइव में, हंड्रेड पर इतनी आती है, वन का चेंज है तो वन पॉइंट सेवन फाइव ऐड कर दो, तो उसकी क्लोजेस्ट वैल्यू कौन सी है, वन सेवेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर? अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं। एक डैम है जिसके चार इनलेट हैं, जो पहले तीन इनलेट है वो डैम को बारह मिनट में भर रहे हैं, है ना। सेकंड, थर्ड और फोर्थ इनलेट के साथ ये पंद्रह मिनट में भर जाता है। फर्स्ट और फोर्थ इनलेट के साथ ये बीस मिनट लेता है। ठीक है, हमने चार इनलेट मान लिए ए बी सी डी। जो पहले तीन इनलेट हैं A plus B plus C कितना टाइम ले रहे हैं, बारह मिनट। सेकंड, थर्ड और fourth B plus C plus D कितना टाइम ले रहे हैं, पंद्रह मिनट। ए प्लस डी कितना ले रहे हैं, बीस मिनट। ठीक है, चारों इनलेट का पूछा है कितना टाइम लेंगे। हम एक काम करते हैं, हम इनका एलसीएम ले लेते हैं, हमें यही आता है करना। एलसीएम हम सिक्सटी ले लेंगे, A plus B plus C की वैल्यू पाँच, बी सी डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार, ए और डी की वैल्यू हो जाएगी तीन। अभी जो है सारा फिल कर रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखो, ए बी और सी मिलके एक बार में पाँच यूनिट कर रहे हैं, बी सी और डी मिलके एक बार में चार यूनिट कर रहे हैं। अगर मैं इन दोनों को माइनस कर दूँ तो ए माइनस डी निकलकर वन आ जाएगा। ए माइनस डी वन है, ए प्लस डी मिलाकर थ्री है, इसका मतलब ए की वैल्यू टू आ जाएगी। ए की वैल्यू टू आ सकती है, ए की वैल्यू टू और डी की वैल्यू वन, ये दो वैल्यूज तो क्लियर हो गई मेरी। ए की वैल्यू टू और डी की वैल्यू वन, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे डी की वैल्यू वन रखूँ, बी सी डी मिला के चार था, तो बी प्लस सी मिलाकर कितना हो जाएगा, थ्री। या फिर नॉर्मली भी देखो, A plus B plus C मेरा पाँच है, इसमें अगर मैं डी मिला दूँगा तो वन ऐड करूँगा, पाँच और एक छः हो जाएगा, छः हो जाएगा। A plus B plus C plus D मिलाकर एक मिनट में भरना कितना है, साठ। छः के हिसाब से साठ भरने में कितना टाइम लगेगा, दस मिनट। क्लियर। अगला सवाल देखते हैं। देखो 42 क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तीन स्मॉल पंप है, एक बड़ा पंप है जो टैंक को फिल कर रहे हैं। Each of the three small pump work at two third the rate of the large pump. मतलब लार्ज पंप का रेट अगर थ्री है तो स्मॉलर पंप का रेट टू हो जाएगा। अगर ये इनका काम करने का तरीका है तो जो टाइम लेंगे, टाइम रिवर्स हो जाता है, एफिशिएंसी का अपोजिट हो जाता है। मतलब लार्ज पंप मेरा अगर नहीं, सॉरी, ये काम करने का टाइम है तो एफि, तो एफिशिएंसी जो हो जाएगी वो इनकी रिवर्स हो जाएगी। मतलब जो स्मॉलर पंप है वो तीन घंटे में पूरा भरेंगे और जो लार्ज पंप है वो दो घंटे में पूरा भरेगा। तीन स्मॉलर पंप है मेरे पास, तीन स्मॉलर पंप एक घंटा लेंगे। जब एक स्मॉलर पंप तीन घंटे ले रहा है तो तीन स्मॉलर पंप मिलके एक घंटा लेंगे, ठीक है। चारों पंप एक साथ हैं, मतलब तीन स्मॉलर एक लार्ज। स्मॉलर पंप तीनों मिला के एक घंटा ले रहे हैं, लार्ज वाला मिला के दो घंटे ले रहा है। कितना टाइम लगेगा, one into two upon one plus two, that is two by three. Two by three घंटे में टैंक पूरा भर जाएगा। क्लियर। ये था आप लोगों का पाइप एंड सिस्टर्न। इसके बाहर अगर कोई भी क्वेश्चन आता है आप मेरे से Telegram पर, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। इनमें अगर कोई भी क्वेश्चन में आपको दिक्कत है आप मेरे को बताइए। जो होमवर्क क्वेश्चन है I really want आप उन होमवर्क क्वेश्चंस को करें और ओरली करने की कोशिश करें। That's all in this video. Thank you very much.